भीकुल 101 एंसराम प्रिपी या रिर्क बेचान तो सा था कर वंदी नहीं है वेलकून चैनल स्थ्थिकर इंद तरुन डिम्र की यूडन मतनु ए मनें फोन से किस दरफॉट generate कर सकते हैं कि यूडियो mare आपके आपके जो फोन की अपनी इंटरनल एपस होती हैं जिसमें आप रिकॉर्ड करते हैं तो आज हम लोग बात करेंगे कि आपने मोनो को स्टेडियो में किस तरह करना है दूसरा यह कि जो मुझे सबसे बड़ा मसला होता था वो था सेंक करने का कि दो आडियो को आप वीड आपने फ्यू जाएंगा आपनी फ्यू फ्यू फाइल जिसमें से एक वीडियो फाइल आपनी एक्स्टर्नल जो मैंने और आटीज रेकॉर्ड की वीए मैं उसको वहां पर इंपूर्ट करूंगा इस इस पर देख सकते हो कि यह जो हमने इसी चीज के बारे हम बात की थी इस इसके बाद जो है यह audio हमारा जो main concentration है वो अज audio की उपर है so audio जैसे कि अभी इस वकद मैंने यह फाइल खोली है तो आप देख सकते हो कि यह एक चैनल है हमारे पाइल, that means कि यह mono है इसको हमने convert करना है stereo में अब एक चीज़ आपने नोट करनी है कि अगर एक दफा आपने यहां पर इसको drag कर दिया उसके बाद अगर आप इसको convert भी कर देते हैं तो यहां पर file as it is पड़ी रहेगी so I would highly recommend कि पहले आप लोग इसको stereo में convert करें उसके बाद आप इसको import करें so इदर से हम लोग इसको कर देते हैं delete और इसको mono से stereo में convert करने का है बहुत आसाम तरीका सबसे पहले आपने clip अपना select करके right click करना है उसके बाद आपने जाना है modify में modify के बाद आपने जाना है audio channels पर audio channels में जैसी ही आप जाएंगे आपको सबसे पहले option नजर आएगी clip channel format जो है वो आपका mono है यहां पे भी आपको एक ही channel लिखा रहा हो गई है आपने इधर इसको drag down करना है यहां से आपने स्टेरियो इसके बाद आपको नजर आएगा कि यहां पर एक channel की जगह आप हो गए तो और वो हो गया आपके पास left and right तो इसको आपने right को भी select कर देना है make sure करना है कि यहां प आप देख सकते हैं कि दोनो चैनल आपके पास enable हो गए अब अगर आप इसको drag करते हैं अपनी timeline के ऊपर तो आप लोग देख सकते हैं कि यहां पर आपके पास दो चैनल दिखाए गई है so this is basically how you convert your mono audios to stereo अब दूसरा जो सबसे challenging चीज थी वो होती है आपकी audio को सिंग करना video के साथ अब for example मैं यह वाली video यहां पर drag करता हूं तो आप देख सकते हैं कि इसका जो audio है वो है काफी लंबा for example हम लोग इसको यहां से play करते हैं तो जैसी आप play करें दूसरा इसमें आपने यह करना है कि यह video स्टार्ट हो रही है यहां से और हमारे पास audio स्टार्ट हो रही है हमारी इन waves को आप उठाएंगे और इनके साथ आप सिंग करेंगे and this is gonna take a lot of time हम ने इसको करना है शॉटकट में शॉटकट हम लोग ने इस तरह करना है कि आप इस क्लिप को कहीं भी प्लेस कर सकते हैं लेकिन I would recommend कि ऐसी जगह पर प्लेस करें जहां पर आपको पता हो कि इसकी audio वह option आएगा synchronize का so just put this on तो जैसी आप इसकी उपर click करेंगे यहाँ पर आपके पास different options आएगे अब यह synchronization बिसेकली तब भी यूज होते है जब आपने multi-camps पर shoot किया होता है और आप हर चीज को सिंक्रनाइस करना जाते हैं लेकिन जुके हम लोग ने audio करनी है तो we'll select audio और हमार इसी ही यह अपनी processing complete करेगा you'll see this thing कि आपकी audio यहाँ से shift हो गई है यहाँ पे अब हमने चेक यह करना है कि वाकई में इसकी सारी wavelengths जो है वो एक उसरे के साथ synchronize हो गई है यह नहीं तो इसके लिए हम लोग play करते हैं video for example अभी जो आप audio सुन रहे हैं isn't this just magic like just in couple of seconds आपकी audio और वीडियो दोनों जो है वो सेख आप हम लोग इसको चेक करते हैं इस तरह कि हम लोग इसको external audio को mute कर देते और हम लोग इसी की internal audio है उसको play करते है for example अभी जो आप audio सुन रहे हैं वो है boyah M1 की ठीक है अभी मैं इसको mute करता हूं और मैं सिरफ इसकी मैं internal audio mute करके external audio की सिरफ हम देखते हैं for example अभी जो आप audio सुन रहे हैं वो है बोया M1 की आप हम दिन दोनों को जो है play करके check करते हैं for example अभी जो आप audio सुन रहे हैं वो है boy and now you can see कि यह तोनों कितने perfectly sync हो गया है तो अभी हमने करना ही है कि हमने इस audio कर देना है और वो हम लोग करेंगे right-click करके आपने कर देना है इसको unlink इस audio को आपने यहां से कर देना है delete और आपके पास यह audio रह जाएगी इन दोनों को आपने कर देना है link and now for example अभी जो आप audio सुन रहे हैं वो है boyam so this this these are few simple steps जो के आप Premiere Pro में कर सकते हैं और आपकी audio from like 50% to 90-95% जो है वो परफेक्ट हो जाएगी इसके लावा कुछ और भी ऐसे tools हैं जो के आप यूज कर सकते हैं इसी audio को enhance करने की लिए if you want me to make a video about that do let me know in the comment section below और मैं उसके बारे में भी video बनाऊंगा I hope this video was helpful for you and इससे जो है आप लोग काफी कुछ सीखेंगे जब से मैंने ये एक सेंक्रनाइजेशन का trick सीख है उसके बाद से मैंने लिटरिली जो है external audios record करना शुरू किया उससे पहले में लिए बहुत मसला होता था इसको आगे पीछे करना और एक एक wavelength को जो है दूसरी के साथ बराबर करना और कभी कभी नहीं भी होता था so that's it from my side for today I hope you liked this video if you liked it just like the video और अगर आप लोग को इसका सब का content पसंद है तो do subscribe to my channel and I'll see you guys in the next video Allah Hafiz